Five four three two one. महोदय, यह माना जा रहा है कि उपयोगी पर्यावरण नीतियाँ व्यापार से लाभ उठाने में सहायक हो सकती हैं। और मैं यह भी कहना चाहूँगा कि व्यापारिक अवसर और अधिक दिए जाने पर विकासशील देश पर्यावरण सुरक्षा में और अधिक निवेश कर सकेंगे। मेरा यह प्रत्यक्ष अनुभव रहा है कि व्यापार कार्य पर्यावरण के प्रति जागरूकता लाने का सर्वोत्तम उपाय नहीं है। पर्यावरण पर प्रभाव विभिन्न आयामों और विविध कारणों से पड़ते हैं। विश्व पर्यावरण को कौन सी दिशा प्रदान की जाए, यह गैट के विवाद समाधान पैनल के कंधे पर डाल दिया जाए तो यह पर्यावरण के मानक निर्धारित करने का एक प्रतिगामी मार्ग होगा, बल्कि मैं तो यह कहना चाहूँगा कि यह प्रतिगामी ही नहीं बल्कि निरर्थक भी होगा, क्योंकि व्यापार और पर्यावरण के बीच संपर्क की जड़ें सतही मान्यताओं में नहीं पाई जाती हैं, बल्कि ये बहुत गहरी और व्यवस्थित होती हैं। औद्योगिक देश विकासशील देशों में सामाजिक और पर्यावरणीय सहायता प्राप्त करते हैं। यह छद्म सहायता उत्तर में हो रहे ऐसे विकास कार्यों के लिए होती हैं जो परिभाषा की दृष्टि से सतत विकास नहीं होते। यह स्वतंत्र व्यापार को हास्यास्पद बनाता है। यदि हमें इसे सही स्वरूप प्रदान करना है तो इस सहायता को मान्य बनाया जाए और इसका हिसाब रखा जाए। दक्षिण के लिए कष्टकर आर्थिक गरीबी और पर्यावरण ह्रास मात्र संयोग नहीं है, बल्कि इसका कारण उत्तर की समृद्धि और संपन्नता है। दक्षिण में यह गरीबी और पतन उत्तर की संपन्नता का ही परिणाम है। गरीबी को समाप्त करना सभी के जीवन के लिए आवश्यक है। यदि जीवन के इस मार्ग की बाधाओं को दूर करना है तो हमें व्यापार और पर्यावरण पर आयोजित इस बहस के दिखावे से ऊपर उठना होगा। मेरा यह सहज विश्वास है कि हम सभी यह जानते हैं कि क्या हो रहा है, परंतु हम में से बहुत से आर्थिक वितंडावाद के कारण चुप रह जाते हैं।
हमें यह सुनिश्चित करने का पूरा प्रयास करना होगा कि पर्यावरण की दृष्टि से व्यापारिक संबंधों को बदलने के लिए जो भी निर्णय किए जाएँ, वे पूर्णतः रियो सहमति के अनुरूप हों। समूचा विश्व पर्यावरण के प्रति जागरूक है और हम चाहे गरीब हों या अमीर, पर्यावरण पर मंडराने वाली संकट की काली छाया का प्रभाव सभी पर पड़ेगा। दूसरी ओर व्यापारिक संबंध इतने विषम और असंतुलित हैं कि इनसे हानि होगी। महोदय, भारत और बहुत से अन्य विकासशील और परिवर्ती अर्थव्यवस्था वाले देश आर्थिक उदारीकरण और विश्वव्यापीकरण के लिए अपने तरीके से व्यापार कर रहे हैं। परंतु मैं समझता हूँ कि व्यापार के उदारीकरण से विकासशील देशों को आर्थिक और पर्यावरण संबंधी लाभ तभी मिलेंगे जब बाजार प्रक्रिया को ठीक से काम करने दिया जाए और यह उत्पादों की वास्तविक लागत पर आधारित हो, परंतु अभी यह बात नहीं है। उचित मूल्य निर्धारण के न होने पर विकासशील देशों को अपने प्राकृतिक संसाधनों का ज्यादा दोहन करना पड़ेगा और उदार व्यापारिक नीतियों से इस प्रक्रिया में मात्र तेजी आएगी। इसका मतलब यह नहीं है कि मैं सख्त और नियंत्रित व्यापारिक व्यवस्था के पक्ष में हूँ। इसका हल पर्यावरण संबंधी लागतों को अंतर्राष्ट्रीय बाजार कीमतों के साथ जोड़ता है। इससे यह सुविख्यात नियम कि प्रदूषक कीमत अदा करेगा का विस्तार प्राप्त करके ग्राहक कीमत अदा करेगा के क्षेत्र तक व्याप्त हो जाएगा। भारत उन देशों में से है जो पर्यावरण सुरक्षा के क्षेत्र में अग्रणी है। हमारे यहाँ उत्पादों और प्रक्रियाओं के लिए पर्यावरण संबंधी मान हैं। हमारे यहाँ उद्योगों के स्थान और इनके द्वारा प्रयोग की गई प्रौद्योगिकी के संबंध में पर्यावरण प्रभाव मूल्यांकन प्रक्रियाएँ हैं। हमने एक पर्यावरण लेखा परीक्षा शुरू की है।
कोई भी विकासशील देश जो स्वेच्छा से पर्यावरण संबंधी सुरक्षा के इस मार्ग पर और आगे चलना चाहता है, सापेक्ष लाभ प्राप्त करने की अपेक्षा तब तक कैसे कर सकता है जब तक उसे पर्यावरण संबंधी कम कीमतों का खतरा रहेगा। यहाँ पहले ही ऐतिहासिक अंतर है और हमें गरीबी और आर्थिक रूप से अल्प विकास होने की तात्कालिक समस्याओं को भी दूर करने में अभी काफी समय लगेगा। यदि पर्यावरण के कारण व्यापारिक लाभ भी कम हो जाए तो इससे न केवल हमारे विकास के प्रयासों को धक्का लगेगा, बल्कि पर्यावरण संबंधी समस्याएँ भी और उग्र हो जाएँगी। गरीब समाजों में पर्यावरण की विकृति गरीबी को भी दर्शाती है और गरीबी के प्रभाव की भी गरीबी ही दुश्मन है और यही सीमा है जिस सीमा तक गरीब समाज को व्यापार से आर्थिक लाभ उठाने से रोका जाता है और यही वह सीमा है जिस सीमा तक गरीबी की स्थिति बनी रहेगी। हमने संरक्षणवाद के खतरों के बारे में बहुत सुना है, लेकिन कुछ देश अपनी संरक्षणवादी नीतियों को नहीं छोड़ना चाहते हैं। महोदय, हम सभी चाहते हैं कि विकास प्रक्रिया निरंतर चलती रहे, लेकिन सतत विकास के बारे में अलग अलग लोगों की राय भिन्न है, उनकी आकांक्षाएँ और संकल्पनाएँ एक जैसी नहीं हैं। इसलिए सतत विकास की अवधारणा को मोटे तौर पर यहाँ परिभाषित किया गया है। उत्पादन प्रक्रिया में उपभोक्ता वस्तुओं के साथ साथ कुछ ऐसे पदार्थ भी प्राप्त होते हैं जिनका पर्यावरण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। लाभकर और हानिकर पदार्थों में संतुलन बनाए रखने तथा विकास के विभिन्न विकल्पों के मूल्यांकन के लिए सतत विकास की प्रक्रिया को समझना आवश्यक है। विश्व पर्यावरण एवं विकास आयोग की परिभाषा के अनुसार ऐसे विकास की जिससे वर्तमान आवश्यकताओं की पूर्ति के साथ साथ भावी पीढ़ियों को अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने में किसी प्रकार का समझौता न करना पड़े, सतत या स्थायी विकास कहा गया है।
इस परिभाषा को व्यावहारिक रूप प्रदान करने की आवश्यकता है। इस परिभाषा में इस बात पर विशेष बल दिया गया है कि सतत विकास कोई स्थिर या निश्चित स्थिति नहीं है, बल्कि ऐसी परिवर्तनशील प्रक्रिया है जिसमें संसाधनों का उपयोग तो होगा ही और यह मानना कि प्रत्येक संसाधन को हर जगह सुरक्षित रखा जा सकता है, व्यावहारिक नहीं है।